hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम उत्तर प्रदेश में आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र बनवाने के लिए जो आईडी पासवर्ड होती है उसे किस तरीके से बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। अगर दोस्तों आप भी उत्तर प्रदेश से और आप अपने ये डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं या दोस्तों आप कोई सी एस सी सेंटर चलाते हैं और आपको इसकी आईडी चाहिए जिससे आप कस्टमर के आय, जाति और मूल निवास प्रमाण पत्र बना सके, तो आज की वीडियो दोस्तों आपको कंप्लीट देखनी है। आप बिल्कुल फ्री में एक मिनट में आईडी पासवर्ड ले सकते हैं और किसी का भी दोस्तों डॉक्यूमेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो आईडी पासवर्ड लेने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको दोस्तों ऊपर दो ऑप्शन मिलते हैं। एक तो है यहाँ पर edistrict लॉगिन, यानी जिन लोगों के पास edistrict की आईडी है वो यहाँ पर क्लिक करके अपनी आईडी लॉगिन करके कस्टमर के डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। लेकिन जो लोग अपने डॉक्यूमेंट खुद बनाना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर लिख रहा है सिटीजन लॉगिन, इस पर क्लिक करके वो आप एक मिनट में आईडी बनाकर अपने डॉक्यूमेंट बना सकते हैं या दोस्तों कस्टमर के डॉक्यूमेंट भी बना सकते हैं। यहीं से दोस्तों आप अपनी आय, जाति या मूल निवास या किसी भी डॉक्यूमेंट का स्टेटस चेक कर सकते हैं और उनका सत्यापन भी यहीं से कर सकते हैं। अब आईडी बनाने के लिए सबसे आपको क्लिक करना है ऊपर सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पे, सिटीजन लॉगिन, e sathi login, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इस तरीके से वेबसाइट पर आ जाएंगे। ये वेबसाइट दोस्तों जनरल पब्लिक के लिए, कोई भी इसे आसानी से यूज कर सकता है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे यहाँ पर आईडी ऊपर क्रिएट है और यहाँ पर मेरा पासवर्ड भी पहले से सेव है। अब नई आईडी बनाने के लिए आपको जाना है नवीन उपभोक्ता पंजीकरण पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको केवल छोटा सा फॉर्म यहाँ पे फिल करना है। तो जो भी आईडी आप बनाना चाहते हैं सबसे पहले आपको ऊपर वो आईडी डाल दिया है। इसमें आप अपना नाम भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। हो सकता है आपके नाम से आप जो आईडी डालना चाहते हैं उससे पहले आईडी क्रिएट की है, तो आप यहाँ पर कुछ भी अदर डाल सकते हैं जिससे आपकी आईडी बन जाए। यहाँ पर जो आईडी बनाना चाहते हैं वो डालनी है। उसके बाद यहाँ पर उपलब्धता की जांच करें, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर अगर जांच में यहाँ पर लिखा गया आ जाता है तो आप वो आईडी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आपको कुछ भी डाल के यहाँ पे दिखा देता हूँ, कम से कम आपको छह से आठ नंबर यहाँ पे डालना है और इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाता है, यह है लॉगिन आईडी प्रयोग हेतु उपलब्ध है, यानी इसे आप आईडी बना सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट बनाएगा, यानी जिस नाम से आईडी बनेगी उसका नाम यहाँ पे पूरा नाम डालना है, आप डाल सकते हैं। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालनी है और जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है, यानी जो आईडी चलाने वाला है उसका जेंडर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डाल देना है, यहाँ पर पिन कोड डाल देना है और यहाँ पर दोस्तों उत्तर प्रदेश में जिस जिले के भी आप डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जिस जिले की दोस्तों आप यहाँ पर आईडी बनाएंगे उसी जिले के दोस्तों आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे जिले के यहाँ पर एक आईडी से अप्लाई नहीं कर सकते। उसके बाद क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है और यहाँ पे सुरक्षा कोड दिखाया गया है, ये कैप्चा कोड है, ये आपको यहाँ पे फिल करना है।
और सुरक्षित करें पे क्लिक करना है। सुरक्षित करें पे जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा और ओ टी पी डालने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। मैं बैक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ, दोबारा से इस पर क्लिक करता हूँ। जब यहाँ पर दोस्तों आपको ओ टी पी आ जाएगा तो ओ टी पी को यहाँ पर आपको नीचे डालना है और आपकी आईडी को यहाँ पर ऊपर डालना है और यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिखाया गया है ये डालना है। तो उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे जब आप क्लिक कर देंगे ओ टी पी डालने के बाद तो यहाँ पर जो फर्स्ट टाइम का ओ टी पी होता है वो यहाँ पर चेंज होगा, यानी आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा, जो आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर बन जाएगा। तो बिल्कुल आसानी से यहाँ पर ये छोटा सा फॉर्म भर के आप अपनी आईडी क्रिएट कर लेंगे। जैसे दोस्तों मेरी आईडी यहाँ पर पहले बनी हुई है और यहाँ से मैंने बहुत सारे डॉक्यूमेंट भी अप्लाई किए हुए हैं। मैं यहाँ पर दोस्तों अपनी आईडी लॉगिन करता हूँ और सबमिट पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से हमें पोर्टल में काम करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी आईडी इस तरीके से यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी। यहाँ से आप डॉक्यूमेंट जो अप्लाई कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा है जाति प्रमाण पत्र हिंदी वाला, अंग्रेजी वाला यानी सेंट्रल गवर्नमेंट वाला, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र और यहाँ पर विकलांग प्रमाण पत्र, हैसियत प्रमाण पत्र। यहाँ से बहुत सारे डॉक्यूमेंट आप अप्लाई कर सकते हैं। ज्यादातर लोग यहाँ पर आय, जाति और मूल निवास यहाँ पर अप्लाई करते हैं। और यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट दोस्तों आप अप्लाई करते हैं वो यहाँ पर आपके आ जाते हैं। कुल लंबित डॉक्यूमेंट यानी जितने भी आपने अप्लाई किए हैं, और जब डॉक्यूमेंट आपके बन जाते हैं तो उसके बाद यहाँ पे निस्तारित आवेदन में आ जाते हैं और यहीं से आप क्लिक करके जो भी डॉक्यूमेंट आप डाउनलोड करना चाहते हैं वो यहीं से आपको डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही अच्छा पोर्टल है। यहाँ पर केवल पंद्रह रुपए की फीस में कोई भी अपना डॉक्यूमेंट आसानी से बना सकते हैं। जो भी दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंट आपने अप्लाई किया उसकी स्लिप के लिए यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। ये जब आप अप्लाई करते हैं डायरेक्ट वहां से भी प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सेवा शुल्क भुगतान यानी आपने डॉक्यूमेंट अप्लाई किया है उसकी फीस के लिए यहाँ पर जा सकते हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट आपने अप्लाई किए हैं उसको यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। रसीद की प्रतिलिपि यानी जो आपने फीस पे की है उसकी स्लिप भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस पोर्टल से बने हुए डॉक्यूमेंट में दोस्तों किसी भी मोहर और सिग्नेचर की जरूरत नहीं होती है। बिना मोहर और सिग्नेचर के ही जहां भी आप यूज करना चाहते हैं वहां पर आसानी से यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने एक सौ सोलह डॉक्यूमेंट यहाँ पर बनाए गए हैं अभी तक और ये सभी जगह इस्तेमाल किए जा सकते हैं। और मेरे जो अभी पेंडिंग में है जो अप्लाई किए हुए हैं वो बाईस डॉक्यूमेंट यहाँ पर पेंडिंग में है। आगे दोस्तों मैं इस पोर्टल पर और भी वीडियो बनाऊंगा किस तरीके से हमें अपने डॉक्यूमेंट अप्लाई करना है, किस तरीके से यहाँ पे फीस पेमेंट करनी है, किस तरीके से हमें डॉक्यूमेंट का स्टेटस चेक करना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।